जय श्री राम दोस्तों, Bharat Mysteries में आपका स्वागत है। शनि देव की कृपा पाने के लिए जय शनिदेव कमेंट करना ना भूले। 24 जनवरी के सुबह 9:53 से शनि का अपनी राशि मकर में संचार हुआ। शनि के इस राशि में आने से कुंभ राशि वालों की साढ़े साती शुरू हो रही है। धनु और मकर राशि के लोग पहले से ही इसके प्रभाव में हैं। इनके अलावा भी कई राशियों के लोग शनि के गोचर से विपरीत प्रभाव का सामना कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि शनिदेव के कोप से बचने के आप किन उपायों को अपना सकते हैं। शनि शांति के उपाय। शनि देव का प्रकोप शांत करने के लिए शनिवार के दिन मंदिर से सरसों के तेल का दान करें। इसके अलावा संकट मोचक हनुमान स्तोत्र, हनुमान नाष्टक, हनुमान मंत्र, बजरंग बाण और पंचमुखी हनुमान कवच का पाठ कर सकते हैं। इसके अलावा हनुमान मंदिर में प्रत्येक मंगलवार और शनिवार को श्री हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाइए। रुद्राक्ष से कम होगा साढ़े साती का प्रभाव। यदि किसी व्यक्ति पर शनि की साढ़े साती चल रही है तो उसे 1 से 14 मुखी रुद्राक्ष की माला धारण करनी चाहिए। इससे शनिदेव के प्रकोप से बचा जा सकता है। इसके अलावा प्रतिदिन शनिदेव के चरणों के दर्शन करने से भी शनि प्रकोप से मुक्ति मिलती है। दूर कर सकते हैं मानसिक तनाव। यदि आप मानसिक तनाव से परेशान हैं तो इसके पीछे शनिदेव का प्रकोप माना जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति ऐसी समस्या से जूझ रहा हो तो उसे शनि मंत्र ओम शम शनिश्राय नमः का जप करना चाहिए। इस मंत्र का जप व्यक्ति अपने इच्छानुसार 11, 21, 51 और 108 बार कर सकता है। ऐसे दूर करे आर्थिक संकट। आर्थिक कष्ट से मुक्ति पाने के लिए नियमित रूप से सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए। इसके अलावा गुरुवार के दिन गाय को आटे के पेड़ पर हल्दी लगाकर खिलाइए। इसके अलावा गुड़ और चने की दाल खिलाइए। कहा जाता है इससे शनि दोष का प्रभाव कम हो जाता है। ऐसे बढ़ेगा व्यापार। शनि के प्रकोप के चलते कई बार व्यापार में भी समस्या आती है। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है या फिर आपके सहयोगियों से आपकी परेशानी हो रही है तो कार्यालय परिसर में काली राई डाल दे। इसके अलावा लाभ न हो रहा हो तो कम से कम 16 छुहारे लाल कपड़े में बांधकर मंदिर में रखे। इससे व्यापार में हो रही हानि से छुटकारा मिल जाता है।
धन्यवाद दोस्तों। वीडियो लाइक और शेयर करना ना भूले। चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। डेली अपडेट्स के लिए दबाइए बेल आइकन और कमेंट्स में जय श्री राम लिखना ना भूले।